नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आज के इस बहुत ही कमाल के वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Nervous Shock यानी कि मानसिक आघात क्या होता है, इसके इम्पॉर्टेंट एलिमेंट्स यानी कि तत्व क्या हैं, साथ ही इससे संबंधित कुछ इम्पॉर्टेंट केसेस को भी हम आज डिस्कस करने वाले हैं। सो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
Subscribe करें Modern Teach YouTube channel को और इस बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर ले ताकि आपको सभी प्रकार के लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके।
सो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं कि Nervous Shock यानी कि मानसिक आघात क्या होता है। ठीक है, तो अगली वीडियो में हम लोगों ने जाना था कि नेग्लिजेंस क्या होता है और नेग्लिजेंस के इम्पॉर्टेंट तत्व क्या हैं और कुछ सिद्धांत भी थे जिसके बारे में हमने सोचा था उस पर हम वीडियो बनाएंगे, लेकिन अभी हम उसका वीडियो प्रोवाइड नहीं करवा पा रहे हैं क्योंकि मतलब कि कुछ लोग बोल रहे हैं कि कॉन्ट्रैक्ट का भी जो वीडियो है उसको आप अपलोड करिए, उसको हम लोगों को बताइए। तो इसीलिए हम थोड़ा सा ये टॉर्ट वाला जो सिलेबस है वो जल्दी से आपको ख़त्म करना चाहते हैं थोड़ा सा। ठीक है, तो अभी हम वो सिद्धांत वाला चीज़ें छोड़ रहे हैं, तो सिद्धांत आप पढ़ लीजिएगा हो सके तो, और अगर आपको नहीं समझ आए तो आप कमेंट करिएगा, इन फ्यूचर हम उसको भी सॉल्व कर देंगे। ठीक है, सो चलिए अभी हम Nervous Shock पढ़ लेते हैं। ठीक है, Nervous Shock यानी कि मानसिक आघात। वैसे पे सबसे पहले हम इसे अपनी भाषाओं में आपको समझाने का प्रयास करेंगे। Nervous Shock मतलब होता है जैसे कि मान लीजिए आपको कोई व्यक्ति आकर के कहता है कि भाई आपके पिताजी की डेथ हो गई। ठीक है, तो हम अभी विधि पढ़ रहे हैं, विधि मतलब लॉ पढ़ रहे हैं, तो थोड़ा सा उसको सोचिएगा। ठीक है, अपने बुद्धि और विवेक का इस्तेमाल करिएगा। ठीक है, कोई आकर के कह देता है किसी नॉर्मल इंसान को, ठीक है, तो वो क्या करेगा, जैसे कि कोई व्यक्ति आया, कोई नॉर्मल इंसान है, सामान्य व्यक्ति है, उसको आके बोलता है कि भाई आपके पिताजी का देहांत हो गया। अगर उस व्यक्ति को अपने पिताजी के साथ बहुत ही लगाव रहता है, ठीक है, तो क्या होगा, एक बार पहले तो उसको शौक लगेगा। शौक मतलब एक आघात होता, होता है हिंदी में, ठीक है, तो शौक लगेगा, ऐसा कैसे हो गया। ठीक है, तो बहुत लोगों को ऐसा क्या होगा कि मतलब कि कुछ लोग जैसे शौक लगा तो वो क्या हो जाते हैं, गिर पड़ते हैं, कुछ लोगों को मूर्छित मतलब कि क्या बोला जाता है, चक्कर आ जाता है, और कुछ लोग तो मतलब कभी-कभी ऐसा भी केस देखा गया है कि कुछ लोगों की डेथ भी हो जाती है। जैसे कि कभी-कभी क्या होता है, किसी पत्नी को उसके उसको बता दिया जाए कि तुम्हारे पति का एक्सीडेंट हो गया, या फिर ए टू जेड अदर कोई चीज़ें उसके पति के साथ एक्टिविटी हो गई, तो मतलब कि पत्नी अगर सुनती है तो कभी-कभी कुछ केसेस में होती है कि पत्नी को मानसिक आघात लग जाता है और उसे मतलब कि एक बहुत बड़ा सदमा लग जाता है। ठीक है, तो हो सकता है कि उसकी डेथ भी मतलब हो सकती है, ऐसा केसेस देखा गया है। ठीक है, तो इस प्रकार की स्थिति को बोला जाता है मानसिक आघात। ठीक है, तो इसका थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देख लेते हैं। जैसा कि जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जैसे कि क्राइम शुरुआत में ये जो हमारा जो टॉर्ट का मतलब चीज़ें हैं वो आई है इंग्लैंड विधि से, जैसे कि हमने शुरुआत में चर्चा की थी। तो इंग्लैंड में सबसे पहले मतलब कि इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखेंगे तो मानसिक आघात को किसी भी प्रकार का क्राइम के कैटेगरी में नहीं लिया जाता था। ठीक है, मतलब ये नहीं कहा जा, जा सकता है कि अगर आप किसी व्यक्ति को मिथ्या सूचना दे दें, ठीक है, पहले की बात बता रहे हैं, ठीक है, किसी व्यक्ति को आप मिथ्या सूचना दे देते हैं तो अगर उसको किसी भी प्रकार का क्षति हो जाती है तो उस समय, पहले के समय में ऐसा नहीं माना जाता था कि ये कोई क्राइम है, ठीक है। लेकिन धीरे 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 जब मतलब कि वहाँ पे धीरे धीरे इस विधि का निर्माण होने लगा, टॉर्ट का सब निर्माण होने लगा, उनको वैद्यिक विकास हुआ वहाँ के लोगों के, लोगों को, तो उन्होंने सोचा कि नहीं, ये भी हमारा अपराध के अंतर्गत आएगा। पहले वो मानते थे अगर किसी व्यक्ति को चाकू से गला काट दिए या फिर मतलब आप मतलब कि उसको लाठी से मार दिए या फिर किसी भी अन्य प्रकार का, ठीक है, आघात कर दिए, तो वो अपराध की दृष्टि में आता था। लेकिन जो मानसिक आघात है वो नहीं आता था, ठीक है। तो लेकिन धीरे धीरे जब वो डेवलप हुए, ठीक है, तो मानसिक आघात को भी वो मानने लगे कि नहीं, यह भी अपराध की दृष्टि में ही आएगा, क्योंकि इससे भी वहाँ पर उस व्यक्ति को क्षति हुई है, ठीक है। गलत मिथ्या सूचना देने के कारण उस व्यक्ति की जैसे डेथ हो गई, किसी व्यक्ति की डेथ हो गई या किसी महिला की डेथ हो गई, ठीक है, तो ये भी मतलब कि एक अपराध की कैटेगरी में आएगा, ठीक है। तो धीरे धीरे ये थोड़ा सा हिस्टोरिकल इसका बैकग्राउंड है, आप चाहे तो बुक में भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं कि मतलब कि मानसिक आघात के इम्पोर्टेंट एलिमेंट्स यानी कि तत्व क्या हैं। तो जब भी मानसिक आघात होगा तो ये जो तीन इम्पोर्टेंट एलिमेंट्स हैं वो इसके अंतर्गत रहने चाहिए, ठीक है। पहला जो है, ऐसी दशा जिसमें किसी व्यक्ति की उपेक्षा के कारण, ठीक है, उपेक्षा यानी कि नेग्लिजेंस, ऐसी दशा जिसमें किसी व्यक्ति की उपेक्षा के कारण किसी व्यक्ति को मानसिक क्षति हो, ठीक है। उपेक्षा मतलब किसी व्यक्ति की गलती के कारण किसी व्यक्ति को क्षति पहुंचे। जैसे कि मैंने बताया कि कोई व्यक्ति किसी महिला को आकर के कह देता है कि झूठ ही, ठीक है, झूठा ही उसको केस ये मतलब कि समाचार सुना देता है कि भाई तुम्हारे जो है पति, पति देव यानी कि तुम्हारे जो हस्बैंड हैं उनकी डेथ हो गई, ऐसा ऐसा, ठीक है, घटना हो गई है, ठीक है, ये गलत सूचना थी। तो वो जब, ठीक है, तो ये जो गलत सूचना वो सुना रहे हैं उस महिला को, ये चीज़ें क्या है, उपेक्षा है, ठीक है, नेग्लिजेंस के अंतर्गत आएगा। तो नेग्लिजेंस वाली आपने वीडियो देखी होगी तो आपने, आप इसे काफ़ी अच्छे तरीके से समझ सकते हैं, ठीक है। तो पहली यही है कि ऐसी दशा जिसमें किसी व्यक्ति की उपेक्षा के कारण किसी व्यक्ति को मानसिक क्षति हो, ठीक है, फर्स्ट ये पॉइंट हो गया, फर्स्ट ये एलिमेंट हो गया, ठीक है। सेकंड ये एलिमेंट रहना चाहिए उस मतलब कि केस में या फिर उस नेग्लिजेंस में, ठीक है, तभी मानसिक आघात के अंतर्गत आएगा, जो कि है यह क्षति मानसिक या शारीरिक होनी चाहिए, ठीक है। जैसे कि उसने जाकर के उस मतलब महिला को समाचार सुनाया, ठीक है, समाचार सुनाया, तो अब उसको क्या होगा कि एक शौक लगा, ठीक है, किसी भी प्रकार का शौक लगा, जैसे कि अब शौक लग गया या मतलब कि उसको चक्कर आ गया, चक्कर गिरने से बाजू में कोई पत्थर था उस पर उसका सर टकरा गया या फिर सर लग गया, तो उसको सर से खून बहने लगा बाद में, ठीक है। किसी भी प्रकार का शारीरिक या फिर मानसिक क्षति होनी चाहिए। मानसिक क्षति जैसे कि अभी एक आगे केस पढ़ेंगे उसमें आएगा, ठीक है, हमने वहाँ पर ये केस लिया है, ठीक है। तो मानसिक मतलब मन की पीड़ा, ठीक है, बता दिए तो वो मतलब कोमा में चली गई, ठीक है, इस टाइप की स्थिति मानसिक स्थिति में आती है। तो पहला यही है कि नेग्लिजेंस होना चाहिए, शॉर्ट में देख लीजिए, और दूसरा यही होना चाहिए कि किसी भी प्रकार का क्षति होना चाहिए, ठीक है, और तीसरा जो है वो यह है, इस क्षति का पूर्वानुमान किया जाना भी ज़रूरी होता है, ठीक है। अब जैसे कि इसमें ये थर्ड पॉइंट क्यों ज़रूरी है, थोड़ा सा इसको समझेंगे। इसमें ये कहा गया है कि इस क्षति का पूर्वानुमान किया जाना भी ज़रूरी होता है। जैसे कि आप, आप आजकल देख रहे होंगे, अब तो मतलब कि काफ़ी अपडेट हो गए हैं लोग, ठीक है, मॉडर्न कल्चर हम लोगों का चल रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अब जैसे कि प्रैंक होते हैं, ठीक है, प्रैंक की वीडियो आप लोगों ने बहुत सारी देखी होंगी, ठीक है। तो ये ज़्यादा से ज़्यादा मानसिक आघात के ही अंतर्गत आती है। जैसे मान लीजिए आप अपने दोस्त के साथ प्रैंक करते हैं कि आपका उसके भाई का डेथ हो गया, ठीक है, या फिर किसी अन्य टाइप का प्रैंक करते हैं। अब हो सकता है कि उसको मतलब किसी भी प्रकार का शारीरिक क्षति, जैसे गलतियाँ हो जाती हैं, प्रैंक आप देखते होंगे तो उसमें कभी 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 क्या होता है, गलती हो जाती है प्रैंक करते समय, मतलब कि ठीक है, तो ये हो जाता है। जैसे कि हमने देखा था प्रैंक एक, तो उसमें क्या हुआ था कि एक मतलब कि जो व्यक्ति था वो जा कर के मतलब कि अपने मतलब कि अपने वाइफ के साथ प्लेन में उड़ रहा था, ठीक है, अपने वाइफ के साथ प्लेन में उड़ रहा था, उड़ रहा था और उन लोगों ने पहले से ये प्लानिंग किया था, पायलट के साथ उसका जो हस्बैंड था मिल कर के ये प्लानिंग किया हुआ था कि जब प्लेन ऊपर जाएगी तो ये वो क्या करेगा कि मतलब कि बेहोश होने का नाटक करेगा पायलट, ठीक है। तो जब प्लेन ऊपर जाती है तो वो बेहोश बेहोश होने का नाटक करता है, तो इससे वो जो महिला थी, उसकी जो पत्नी थी, ठीक है, तो वो डरने लगती है कि अब क्या होगा, हम लोग कैसे बचेंगे, अब तो हम लोग मर जाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर क्या है, ये मानसिक आघात हो जाता है, ठीक है। तो अगर अभी ज़्यादा ये चीज़ें ओवर हो जाती हैं, वैसे तो प्रैंक में मजाक मजाक में सब लोग समझ लेते हैं नहीं ये कुछ नहीं है, लेकिन अगर ये ओवर हो जाती है, किसी भी प्रकार का मानसिक या फिर शारीरिक क्षति हो जाता है उस पर्सन को जिसके साथ आप प्रैंक कर रहे हैं, ठीक है, तो क्या होगा, आपको वहाँ पे भरपाई जिसे बोला जाता है रेमडीज़ टॉर्ट में जो दिया जाता है उसको आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो I hope आप बहुत ही अच्छे तरीके से और मॉडर्न जो कल्चर है उसके साथ आप इन चीज़ों को समझ रहे होंगे, ठीक है। किसी भी प्रकार का आपको दिक्कत हो तो Instagram का लिंक है, मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप आके हमको वहाँ से पूछ सकते हैं उस चीज़ के बारे में। साथ ही जैसे कि आपको ये नोट्स चाहिए हुआ, ठीक है, वैसे तो ये शॉर्ट नोट है और आपको ये नोट्स चाहिए हुआ तो वो भी आप वहाँ पे ले सकते हैं। मान मात्र बीस रुपये का हमने चार्ज रखा है, बहुत ज़्यादा आपको चार्ज नहीं लिया है, ठीक है, इस बारे में।
सो, इसका जो तीसरा एलिमेंट है वह यही कहता है कि क्षति का पूर्वानुमान किया जाना भी ज़रूरी होता है, ठीक है। मतलब कि पहले से ऐसा अनुमान किया जा सके कि भाई ऐसा प्रैंक होगा तो ये ये चीज़ें होंगी उस व्यक्ति के साथ, ठीक है।
सो चलिए अब केसेस को समझ लेते हैं, ठीक है, इससे संबंधित केसेस को जान लेते हैं। तो इसमें मैंने दो बहुत ही इंपॉर्टेंट केस यहाँ पर लिए हुए हैं और काफ़ी इसमें फेमस केसेस हैं। आगे चलकर आप एडवोकेट बनेंगे तो अभी प्रैंक का ज़माना बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, तो हो सकता है आपको इन टाइप के केसेस थोड़ा सा देखने को मिले।
ठीक है, मतलब कि मानसिक आघात का, ठीक है, Nervous shock का। तो थोड़ा सा इसको आप अच्छे से समझ लीजिएगा, तो हो सके तो थोड़ा सा बुक का भी आप सहारा ले सकते हैं। वैसे भी मतलब आज की इस वीडियो को देखने के बाद कोई ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन अगर आपको और भी ज़्यादा जानना है, जानकारी लेना है तो आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वाद को जान लेते हैं। वाद है पहला जो कि है विल्किंसन बनाम डाउटल, ठीक है, डाउंटल, ठीक है, इस टाइप का वाद है, इसको आप थोड़ा सा देख भी लीजिएगा। इसमें क्या था, मिथ्या सूचना देने के कारण महिला कोमा में चली गई, ठीक है। इसमें क्या हुआ था कि मतलब कि उस इस एक महिला थी जिसका पति कहीं बाहर रहता था, ठीक है, तो जो उस उसके पति का एक दोस्त था वो आया एक दिन और उस मतलब महिला के साथ उसने प्रैंक किया कि भाई मतलब कि जो आपके हस्बैंड हैं जो वहाँ पे रहते हैं उनकी कार एक्सीडेंट हो गई है, ठीक है, तो ऐसा उन्होंने बताया और उनकी डेथ हो गई है। और यही इस बात सुनकर उस महिला को मतलब एक बैग, ठीक है, वो मतलब उसको चक्कर आया और गिरी। उसके बाद में उसे हॉस्पिटल में भी भर्ती कराया गया, लेकिन वो इतने गहरे मतलब कि मतलब गहरे तरीके से मतलब शोक में डूब गई, आप कह सकते हैं कि वो कोमा में चली गई और लगभग कम से कम तीस सालों तक, ठीक है, वो कोमा में रही, जिससे मतलब कि बाल वाल जो होते हैं ना सब सफ़ेद हो गए, ठीक है। तो बाद में जब पता चला, उसका जो पति आया, बाद में सब चीज़ें जब पता चली कि ये ऐसा ऐसा हुआ था इसके साथ, बाद में जब कोर्ट के पास ये चीज़ें गई, ठीक है, ये वाद गया, तो वहाँ पर उसके दोस्त द्वारा बाकी जो हॉस्पिटल का खर्च था सभी चीज़ें थी, ठीक है, मतलब कि उसको सभी सभी जो क्षति हुई थी उसको उसके दोस्त के द्वारा उठानी पड़ी। साथ में उसको कुछ और भी जो भी क्षतिपूर्ति थी, क्षतिपूर्ति के तौर पर कोर्ट के द्वारा दिलवाया गया, साथ में दंड भी इसमें दिया जाता है, ठीक है। तो चलिए अगला वाद जान लेते हैं जो कि है हैम्पुक बनाम स्टोक ब्रदर्स। इसमें क्या हुआ था, सिंपल सा यहाँ पे मैंने नीचे लिख दिया है, मिथ्या सूचना के कारण महिला की मृत्यु, ठीक है। इसमें तो महिला मतलब कि डेथ हो गई थी महिला की, ठीक है। तो थोड़ा सा महिलाओं के साथ आप अगर इन फ्यूचर बच सके प्रैंक से तो बचिएगा, ठीक है। महिला क्योंकि क्योंकि महिलाएं अपने डायरेक्ट दिल पे लेकर हर चीज़ें सोच लेती हैं, थोड़ा सा इनसे बचिएगा ताकि अगर आप वकील हैं, ठीक है, तो आप बचे रहेंगे तो ठीक रहेगा, और, और लोगों को भी बचाइएगा अगर ऐसा कोई करता है, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ था कि एक महिला, ठीक है, अपने दो बच्चे थे उसके, वो मतलब कि वो उसको मतलब कि सड़क पर उसको छोड़ कर के आ रही थी। क्यों छोड़ कर आ रही थी उसको जानेंगे। वो छोड़ने इसलिए गई थी वहाँ पर क्योंकि वहाँ पे बस आती थी और उस बस पर उसके बच्चे बैठकर पढ़ने जाते थे, ठीक है। तो वो महिला गई वहाँ पर, अपने बच्चों को छोड़ा। उसके बाद में वहाँ से जब कुछ दूर मतलब छोड़ कर के जाने लगी, कुछ दूर पहुँची, एक गली था, गली में तो वहाँ पे मतलब कि एक मतलब उसको ऐसा एक आवाज़ सुनाई दिया, कोई एक लॉरी थी बहुत तेज़ी से आई, ठीक है, और किसी का एक्सीडेंट हो गया, ठीक है। तो उसको मतलब कि कोई, कोई व्यक्ति था, ठीक है, उधर से मतलब इधर से जा रहा था, तो उसके द्वारा ये बताया गया कि कि जो मतलब दो बच्चे हैं उनकी डेथ हो गई है और हो सकता है कि वो आपके बच्चे हों, ठीक है। तो उसको मतलब कि उसने ऐसा बताया कि मतलब कि उसको लगा कि मेरे ही बच्चे का ही यहाँ पे डेथ हुआ है, ठीक है। जिसके बाद में उस मतलब उस महिला को मतलब कि वो शॉक हो गई, ठीक है, यानी कि नर्वस उसको शॉक लग गया और मतलब कि उसके बाद में वहीं पर ऑन the spot, ठीक है, कुछ टाइम बाद उसकी मृत्यु हो गई, ठीक है। उस गम में डूबकर उसकी मृत्यु हो गई कि हमारे अब बच्चे नहीं रहे, ठीक है। तो बहुत सारे महिलाओं को अपने बच्चे के प्रति बहुत ही ज़्यादा प्रेम लगाव होता है, ये सभी आप जानते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा आप इस प्रैंक व्रैंक के चक्कर में ना पड़िएगा, ठीक है, नहीं तो आपके ऊपर Nervous shock का जो चार्जेस है वो लग जाएगा और ये जो चार्ज है काफ़ी आपको महंगा भी पड़ सकता है, ठीक है। सो I hope आज की इस वीडियो के ज़रिए आप Nervous shock को बहुत ही अच्छे तरीके से और इजी तरीके से आप समझ चुके होंगे। सो नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक को कवर करेंगे और अभी तक आपने चैनल को नहीं Subscribe किया तो कर लीजिएगा और हमें Instagram पर फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.